हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है अमित सर एंड आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल अमित सर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे copyright claim and copyright strike क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके चैनल पे ज़्यादातर copyright claim and copyright strike आते हैं तो आपके चैनल को डिलीट किया जा सकता है यूट्यूब द्वारा एंड आपके चैनल को सस्पेंड भी किया जा सकता है यूट्यूब द्वारा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आप भी ये समझ लें copyright claim and copyright strike क्या होता है, ताकि आपके चैनल को डिलीट होने से आप अपने चैनल को बचा सके। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक जा सके और आप यूट्यूब से रिलेटेड जानकारियाँ ले सके। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूँ Copyright Strike क्या होता है। तो Copyright Strike का मतलब यानी गूगल से आप कोई भी फ़ोटोज़, वीडियोज़ अगर आप अपने फ़ोटोज़ यानी कि थंबनेल बनाने में, थंबनेल जब आप थंबनेल क्रिएट करते हैं तो गूगल से कोई भी फ़ोटोज़ या वीडियोज़ को अगर आप अपने वीडियोज़ में यूज़ कर लेते हैं तो इससे आपके Copyright Strike आने का चांसेस रहता है। और मैं बता दूं, अगर मान लीजिए आपने गूगल से कोई इमेज को उठा लिया एंड उस इमेज को अपने थंबनेल में लगा दिया तो इससे आपका Copyright Claim आने का चांसेस बढ़ जाता है। आपके चैनल पे copyright claim sorry Copyright Strike आ सकता है। अगर आप गूगल से कोई भी चीज़ उठाते हैं एंड अपने थंबनेल में यूज़ करते हैं तो Copyright Strike आ सकता है। एंड मान लीजिए टी सीरीज़ का अगर आप सॉन्ग, अगर टी सीरीज़ का सॉन्ग अपने वीडियो में यूज़ करते हैं फिर भी आपका Copyright Strike, Copyright Strike आ सकता है। और मैं बता दूं, गूगल का कोई भी चीज़ अगर आप यूज़ करते हैं अपने वीडियोज़ में तो Copyright Strike आ सकता है। और मैं दूसरी बात बता दूं, Copyright Strike और साथ ही साथ जब आपके वीडियोस पे Copyright Strike आता है तो मेल में यानी कि आपके यूट्यूब, यूट्यूब क्या करता है कि आपके ईमेल आईडी में एक मेल कर देता है एंड उस मेल में आपको यूट्यूब अच्छी तरह से बता देता है। उस मेल को जब आप पढ़िएगा तो यूट्यूब उसमें कारण भी बताता है कि आपने क्या गलतियां की है जिस कारण आपको Copyright Strike मिला है। और मैं बात करूंगा यहाँ पे Copyright Strike, तो आप समझ गए गूगल से कोई भी चीज़ को यूज़ कीजिएगा, गूगल से कोई भी एलिमेंट अपने वीडियोस में या फ़ोटो या थंबनेल में यूज़ कीजिएगा तो Copyright Strike आ जाएगा। अब हम बात करेंगे Copyright Claim. Just copyright, Copyright Claim कुछ ऐसा ही होता है, लेकिन थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है। मान लीजिए अगर आप, आप हमारे वीडियोस को कुछ, हमारे वीडियोस का कुछ पार्ट अपने वीडियोस में यूज़ कर लेते हैं, हमारे वीडियोस का कुछ पार्ट अपने वीडियोस में यूज़ कर लेते हैं, तो इससे ये होगा कि मैं चाहूँ तो आपके ऊपर Copyright Claim कर सकता हूँ। जस्ट यही आपका Copyright Claim का अंतर होता है कि आप किसी भी दूसरे व्यक्ति का एलिमेंट यानी कि दूसरे व्यक्ति का एलिमेंट अगर आप अपने वीडियोस में यूज़ करते हैं तो हाँ मैं जो मैंने आपको बता ही दिया कि मान लीजिए मेरे वीडियोज़ जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, इतने थोड़ा सा अगर आप पार्ट अपने वीडियोज़ में यूज़ कर लेते हैं तो मैं आपके ऊपर क्लेम कर सकता हूँ। तो मैं अब बात करूँगा copyright claim and copyright strike के बारे में। आप जान गए सिंपल सा, अगर आप गूगल से कोई भी फ़ोटोज़ या वीडियोज़ को अपने उठाते हैं और गूगल से कोई फ़ोटोज़ वीडियो उठाने के बाद अपने वीडियो में या थंबनेल में उपयोग करते हैं तो आपके ऊपर Copyright Strike आ सकता है यूट्यूब द्वारा। और अगर आप किसी भी दूसरे व्यक्ति का या किसी भी दूसरे यूट्यूबर का या किसी भी दूसरे यूट्यूबर के थंबनेल को कॉपी करके अपने वीडियोस पे लगाते हैं तो दूसरा यूट्यूबर जिसका आपने थंबनेल कॉपी किया है वह यूट्यूबर आपके ऊपर क्लेम कर सकता है। और मैं बता दूं क्या होता है क्लेम, कितना क्लेम आखिर आएगा आपके चैनल पे तो आपके चैनल को सस्पेंड या डिलीट किया जा सकता है। तो मैं बता दूं कि अगर आपके चैनल पे वन मंथ में यानी कि एक महीने में थ्री Copyright Clam या थ्री Copyright Strike आ जाता है तो आपके चैनल का डिलीट होने का चांस या सस्पेंड होने का चांस, या ऐसा भी हो सकता है कि यूट्यूब आपके जो वीडियोज़ अपलोड करने का जो सिस्टम रहता है उसे सेवन डेज़ यानी एक सप्ताह के लिए बंद कर देगा। यानी कि एक सप्ताह तक ना आप अपने वीडियोज़ को यूट्यूब पर अपलोड कर पाइएगा, ना कोई कम्युनिटी में पोस्ट कर पाइएगा, ना आप फ़ोटो डाल पाइएगा। जी हाँ दोस्तों, तो मैंने आपको ये बता दिया Copyright Clam and Strike के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप copyright claim and copyright strike समझ ही चुके होंगे, तो हमें आशा है copyright claim and copyright strike आपको समझ आया होगा।